प्रिवार गुरू ग्रूग्राम सौभाग्य भक्त श्री मनीश गोधा श्रीमती सपना गोधा गोधा एस्टेट परिवार इन्दौर सौभाग्य भक्त श्रीमती कुंती देवी जैन, श्री राजीव जैन, श्रीमती मीनाक्षी जैन, कावेरी जैन, उदै जैन, सिविल लाइन्स परिवार दिल्ली सौभाग्य भक्त श्री अमित जैन, सीए, श्रीमती अंशल जैन, अनुतर जैन, ग्रीन पार्क परिवार दिल्ली सौभाग्य भक्त श्री राजीव जैन, श्रीमती साक्षी जैन, श्री आयूष, श्रीमती दिशा अगडिया, श्री नमन जैन, श्रीमती ईशा जैन परिवार गुरगाव, सौभाग्य भक्त श्री आलोग जैन, श्रीमती पायल जैन, कनिश्का जैन, शौरे जैन परिवार पुरा दिल्ली यहिए, भुरुष्णी ओक टिल्ली ख़ुरुष्णी दो ईयुम नभादे नेहाजू न किस्टील नभादे नासतो धाल आ झाल मुष्पेशनु सिर्ण आदाना थारि वोली जाने मुझे डोही लागी महारेवारी शहाँ देशे आदिनादा वुवां एक दोस्टेशार से आदाना जाना गजमा ठादाना थारि जानों महनुभाओं एक बार एक इसान से दूसरे इंसान ने पुछा कि हमें पेड़ फल देते हैं नदी तलाब जल देते हैं प्रत्वी हमें शुद्ध बाईव देती है उसके बदले में हम उन्हें क्या देते हैं तो दूसरे इंसान ने कहा पेड़ का काम देने का है नदी का काम देने का है प्रत्वी का काम देने का है लेकिर इंसान का काम सिर्फ लेने का है कितनी चल्दी भोले हैं आप लोग सुब क्या है इनिसान का काम सिर्फ लेने का है और यही हो रहा है कि देने वाला दे रहा है और हम लेने वाले लिए जा रहे हैं लिए जा रहे हैं लिए जा रहे हैं देने वाला देने में कमी नहीं करता और लेने वाला लेने में कमी नहीं क जालकि ऐसी परिस्थती है हर कोई वेक्ती आता है अपनी बात रखता है अपनी करिया को रखता है अपने कारी को रखता है और रखने के बाद चला जाता है लेकिन कभी यह सोचिए यदि हमें किसी ब्रक्ष से दो फल खाने को मिल रहे हैं तो हमें प्रयास यह करना चाहिए कि हम भी ऐसा ब्रक्ष लगाएं कि आने वाले को कम से कम अगले बार चार फल मिल सके क्योंकि किसी दा किसी ने आपके पूरवज ने आपके जानकार ने आपके पुडोसी ने जब दो फल लगाए जब जाकर आपको चार फल की पराप्ती हुई और यदि आप लोग चार फल लगाऊगे तो आने वाले को भी क्या होगा आठ फल की पराप्ती हो जाएगी तो यह सिलसला चला आएगा यदि नदी में पानी आना बंद हो जाए तो इंसान जल के लिए तरहीमान हो जाएगा पेड़ अपना बनस्पति यदि अपनी कार बंद कर दें तो इंसान खाने के लिए तरहीमान हो जाएगा तो इस प्रकार से हर चीज चल रही है दिन के बाद रात के बाद दिन आ रहा है और हम लोग को भी क्या करना चाहिए उसी चलते हुई कार में अपना कार करना चाहिए नहीं तो बस चल रहा है कार हम सोचते हैं कि जितनी हमारी जिन्दगी है उतना तो प्रयापत है लेकिन अस्ता नहीं है बीच में जब दो साल कोविड का काल चला आप सबने देख लिया कि भाई भाई के पास नहीं जा रहा है उपर नीचे वाला उपर नीचे नहीं जा पा रहा ऐसा समय मैं समझता हूँ भगवान अब दुबारा किसी के जीवन में ना है उसमें कई लोगों ने अपनों को खोया कई लोग अपनों से दूर हुए और सच माईने में यह मानिये कि आदियों के पास सब कुछ था धंदोरत की कमी नहीं थी लेकिन पीने के लिए दूद नहीं था और खाने के लिए फल नहीं थे ऐसी बीमारी चल गई थी लेकिन उसके बाद भी लोगों ने समता परिणाम दिखाया कई लोगों ने उस बावजूद बीमारी के भेंकर बीमारी के बावजूद भी लोगों को जाकर रासन बाठने का प्रयास किया कही ना कही परूपकर जीवित है कही ना कही लोगों के मनमें इंसानियत जीवित है कही ना कही लोगों के अंदर करुणा के भाव बिद्वान है नहीं तो बस और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उसमें भी ब्यापार करने का सोचते हैं आप सबने देखा होगा चार-पास साल पेले अश्टापत क्याला स्वरप पर एक तवाही हो गई थी तो वहाँ पर तवाही ऐसी चली कि लोग बह गए बादल फुटा पानी बहा कहते ना जहाँ पर मिठाई होती है वहाँ पर मक्खी अपने आप आजाती है और जहाँ पर भीड होगी वहाँ पर चोर अपने आप आजाएंगे औसी दुर्दसा में भी मैं दिल्ली में था मैंने न्यूस पीपर में सुना पड़ा था न्यूस में जब को बता रहा था कि सुनाई वुई थी कि वहां पर कई तरह के चौर पोच गई वहाँ लासे बहए रही थी और चौरों ने क्या किया कुकर के अंदर जो लासे बहए रही थी उनकी उंगली काट लिए जिसमें गुटी थी और कुगर के अंदर रख लिया, ऐसे ऐसे लोग भी विद्दमान होते हैं कि जो वहाँ पर जाके साहता कर रहे हैं लेकिन चोर मुर्दे की भी उंगली काटकर अउठी वाली उंगली काटकर कुगर में रख रहा है पकले गए इसलिए बात मालों चली तो ऐसे लोग हैं, यहाँ पर आप आ रहे हो भगवान जी के मंदरी में दृष्ण करने के लिए पुजन करने के लिए, गुरु दृष्ण करने के लिए गुरु सानित पाने के लिए और कोई विक्ति आपके साथ में आ रहा है कि मैं कच्चने जी आउंगा और मेरा हिसाब किताब बाकी हो, मैं कर लो अरे, हिसाब किताब करने मताओ आप भगवान के पास में अपने करमों का हिसाब किताब करने आओ अपने करमों का लिखा जुका करने आओ तो आपके जीवन का निश्य दूरु से कल्यान हो जाएगा क्योंकि परमात्मा के पास ना कागच है ना पैन है परमात्मा के पास ना कागच है ना पैन है लेकिन ऐसा कोई इनसान नहीं है जिसका हिसाब किताब लिखा जो का उसके पास नहीं है और मैं हम इसे एक बात कहता हूँ कोई प्लस करता है कोई माइनस करता है हम लोग क्या करते हैं कोई जोडता है कोई खटाता है कोई कुछ करता है कोई वेक्ति प्लस करता है कोई वेक्ति माइनस करता है लेकिन परमात्मा ही ये कैसे होते हैं जो प्लस माइनस नहीं करते हैं बलकि सबका हिसाब बराबर कर देते हैं और सारे के सारे हिसाब को बराबर क समस्तिया आ रही है और कुछ समस्तियाओं का आभगवन कराने वाले हम लोग हैं आप यहां पर बैठकर जो जो से चिलाओगे तभी तो लोग आकर बुलेंगे कि भाई सब धीरे बुली हम भी पूजा कर रहे हैं और आप यदि प्रेम पूजा करोगे तो कोई वेक्ति आपसे साधी की दहीलीच पर था उसे सुना था कि साधी हुरा सरल है लेकिन साधी के बाद… मुझे इसके बारे कुछ पता नहीं है साधी होना तो सरलह लेकिन साधी के बास साधी को निभाय रखना बड़ख नहीं है एक संत्य के पास पहुचा बोले संत्य Gray मुझे पताए कि मैं बयवाहई के जीवन में प्रव्योष कर रहा हूं तो मेरा जीवन अच्छा चले इसके लिए मैं क्या करूँ उन्हें का जाओ बाहर एक अन्यश्म परदाई की संत्र थे वहाँ पर एक सद्ग्रस्त है उसके पास जाकर पूछो कि मैं साधी के मंदप में प्रविश कर रहा हूँ मेरा जीवन कैसे हो वह पोचे ठंडे का समय था और जिसको पूछने के लिए बुदा था वह धूप में खाट डाल कर बैठा हुआ था वह धूप में खाट डाल कर बैठा था उसने कहा भाई में एक प्रश्न लेकर आया हो कि साधी के बाद बैभाईक जीवन कैसा उसने अपनी पतनी को अंदर आबाज दी बाहर धूप में खाट पर बैठा था अपनी पतनी को अंदर आबाज दी की लाल्टेल लेकर आओ क्या कहा अंदर पतनी को अबाज दी की लाल्टेल लेकर आओ आप सुचिए कि यदि आपके घर में यदि आप रोशनी में बेठे हो और आप अपनी पतनी को भूलो कि टार्स लेकर आऊ तो जबाब किया आएगा किया आएगा आप समझ सकते हैं तो उन्हों ने कहा कि लाल्टेनلى कर आओ अंदर से पतनी लाल्टेनलेकर आगई तो आद्मी पूसता जोलों की भुख लग रही है टमाटर ककड़ी का सलाद लेकर आओ अंदर से केले और मटर आगे टमाटर ककड़ी नहीं आई सोची है ऐसा है दिक पत्नी करते कि टमाटर ककड़ी केले और मटर लेकर है तो क्या होगा उस ते कुछ नहीं का इतने में पतिनी ने कहा कि बाहर पानी का घड़ा रखा है कम से अंदर ला कर दे दू उस आदमी ने घड़े की जगा छोटी सी हंडी उठा कर अंदर ला कर दे दी पतिनी ने कुछ भी नहीं का ऐसे चार-पाच बाके हुए उस आदमी ने कहा यह तो निरा पागल है इस से मुझे क्या मैं तो चलता हूँ उसने कहा भाई समझा अब बोले आपका समाधान तो सुच लीजे मुझे कोई समाधान नहीं चीए मैं तो जा रहा हूँ वो ऐस संते के पास पहुचा बोले संते जी मैरे गरस्ती बसाने की बात करी थी आपने तो ऐसे आदम की जो पहलु आद भेज़ दिया जो गरस्ती उजारने की बात कर रहा है बोले क्या हुआ बोले वह बाहर धूब में बैटा हुआ है अपनी पत्नी से गरा लाल टिल लेकर आओ तो उस्ने कहा फिर क्या हुआ बोले पतनी भी निरी मुर्ख है क्यों है जाकर लालटेल लेकर आगई तो उस सद्ध ने कहा यही तो बैभाईक जीवन का सार है कि पती यदि धूप में भी लालटेल माग रहा है तो कोई ना कोई कारण होगा तो पतनी को चाहिए कि चुपचाब लालटेल लाकर दे दे तो आज की जमाने में क्या होगा कि वो दिखता नहीं कि धूप में भी लालटेल माग रहा है और अंदर से जब ठीके बोले पती की बास्ता उन में आई लेकिं अंदर से जब पतनी ने कहा कि पानी का हंडा लेकर आजाए और इसे छोटी सी छोटी सी पानी कर ला दिया अरे बोले भाई हो सकता है कि बड़े हंडे में पानी ना हो इसलिए छोटा हंडा पानी लेकर दिया उद्देस तो पानी का था लेकिन आज कल के समय में पेसेंस नहीं है सुनतो लो पत्नी ने पती से कहा कि बजार जाते जाते टमाटर लेकर आजाना और गल्ती से वह बटर लेकर आगया तो क्या होगा क्या होता है क्या होगा कि क्या जिस टमाटर लेकर आए और मटर लेकर आजाए तो जगड़ा फसाद चलो हो जाएगा कभी ये भी तो सुचो कि वहाँ पर टामाटर नहीं होगे तो कम से कम पती टामाटर की तका मतर लेकर तो आया खाली हाथ तो नहीं आया और यदि कभी पद्री ने अंदर से गर्मा-Gरम चाए मागी और अंदर से चाए की जगा कौफी आ रही है तो पती को भी सुचना चाहिए कि अंदर चैपती खतम हो गई होगी, इसलिए कॉफी आई है, यदि इस तरह से आप जीवन को जीने का प्रयास करोगी, तो आपके जीवन में कहीं पर भी जलालो परिसानी नहीं आएगी, लेकिन आज जीवन में चल क्या रहा है, मैं आप इस पेसेंसलेस, आदमी के अंदर सुनने की समर्थ नहीं है, समझने की समर्थ नहीं, गुस्ता करना है, गुस्ता दो मिट बात करो, पहले बात समझे लो, क्या बात है, आज इंसान कुछ चीजों में उदास, नाराज, उनमें भी हो जाता है, जिसका कोई कारण नहीं होता, अब तुन नमसकार करोगे, तो महराजी का हाथ तुमको कैसे दिखेगा, तो कॉमंसेंस है, और आपने, मैं तो एक बात कहता हूँ, कि आपने भगवान को नमसकार कर लिया, आपने गुरू को नमसकार कर लिया, उनकी दृष्टी आप पर पढ़े ना पढ़े, लेकिन आप आपको नमसकार करने का पुन मिल जाता है, आपको बेक्षा करना ही नहीं चाहिए, लेकिन आज इनसान जैसा घर में कर रहा है, वैसा ही मंदिर में करता है, और जैसा मंदिर में कर रहा है, वैसा ही सतसंग में करने का प्रयास करता है, कर्म करते जाओ, फल अपने आप मिल ज दिया लेने देने का काम तो लोगों का है और इंसान का काम मात राज के समय में लेने लेने का हो गया है देने काम इंसान से होता नहीं तो अपने जीवन में आद्व थान की रहे हैं पर चलें जीवन का कल्यान करें यहीं अधांब स्पॉघृर्भाम नश very safe सिद्धान्त सागर जी महराज जी श्रिमती ममता जैन परिवार ग्रेटर कैलाश दिल्ली सौभाग्य भक्त श्रिमान विजेंद्र जैन श्रिमती निर्मल जैन परिवार गुरुग्राम सौभाग्य भक्त श्री मनीश गोधा श्रिमती सपना गोधा गोधा एस्टेट परिवार इंदोर सौभाग्य भक्त श्रीमती कुंती देवी जैन, श्री राजीव जैन, श्रीमती मीनाक्षी जैन, कावेरी जैन, उदै जैन, सिविल लाइन्स परिवार दिल्ली सौभाग्य भक्त श्री अमित जैन, सीए, श्रीमती अंशल जैन, अनुतर जैन, ग्रीन पार्क परिवार दिल्ली सौभाग्य भक्त श्री राजीव जैन, श्रीमती साक्षी जैन, श्री आयूष, श्रीमती दिशा अगडिया, श्री नमन जैन, श्रीमती ईशा जैन परिवार गुडगाउं सौभाग्य भक्त श्री आलोग जैन, श्रीमती पायल जैन, कनिश्का जैन, शौरे जैन, परिवार भजनपुरा दिल्ली